दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना चैनल indhinditech में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं paytm wallet के zomato trick के बारे में। आप लोगों को पता होगा कि paytm wallet में लोड मनी करने पर credit card से दो प्रतिशत की चार्ज लगती है, जबकि आप लोगों को यह भी पता होगा कि बहुत सारे पेटीएम अकाउंट में डायरेक्ट आप वॉलेट टू बैंक ट्रांसफर करोगे तो उस पर जो है अभी किसी भी प्रकार की चार्ज नहीं लिया जाता है। कुछ वॉलेट अकाउंट में एक प्रतिशत तो कुछ वॉलेट अकाउंट में जीरो प्रतिशत है। और आप लोगों को यह भी पता होगा कि पेटीएम मर्चेंट पर अगर आप paytm wallet से एक्सेप्ट करते हैं पेमेंट तो उसमें भी जीरो प्रतिशत की चार्ज है, क्योंकि पेटीएम की तरफ से वॉलेट में ही credit card से लोड मनी करने पर दो प्रतिशत की चार्ज लगा दिया गया। तो आज की इस वीडियो में हम zomato trick आपको बताने वाले हैं, जिसके मदद से आप अपने paytm wallet में credit card से बिल्कुल फ्री में लोड मनी कर सकते हैं और लाइव प्रूफ हम दिखाने वाले हैं। देखिए दोस्तों, इस ट्रिक को हम बहुत पहले से इस्तेमाल कर रहे थे, बीच में आकर यह ट्रिक सही ढंग से वर्क नहीं कर रहा था, लेकिन एक बार फिर से ट्रिक काम करने लगा है। तो हो सकता है कि आप लोगों को ट्रिक अपनाते वक्त जो है एक आध बार दिक्कत देखने को मिल सकता है, लेकिन आप लोग जान जाइए इस ट्रिक को, उसके बाद आप लोग इस्तेमाल कर सकेंगे। सबसे पहले आप जो है प्ले स्टोर वगैरह से जोमैटो एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिएगा। इसमें अकाउंट होगा तो लॉगिन करिएगा, अकाउंट नहीं होगा तो एक नया अकाउंट बना सकते हैं, जो कि काफी सिंपल है। उसके बाद आपको करना क्या होगा, होम स्क्रीन आपके सामने इस प्रकार के नजर आएंगे। यहां पर प्रोफाइल वाले ऑप्शंस मिलेगा, प्रोफाइल वाले ऑप्शंस पर आपको पेमेंट्स वाला ऑप्शंस मिलेगा। दोस्तों पेमेंट वाले ऑप्शंस पर क्लिक करने के बाद यहां पर पेटीएम अकाउंट को लिंक करने का ऑप्शन सबसे ऊपर में मिल जाएगा। तो सबसे पहले आप अपने पेटीएम अकाउंट को लिंक कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहां पर थ्री डॉट के ऑप्शंस मिलेंगे। paytm wallet में जो भी अमाउंट रहेगा यहां पर बता दिया जाएगा। देखिए यहां पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, उसके बाद रिचार्ज वॉलेट पर आपको क्लिक करना है। रिचार्ज वॉलेट पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको अपना अमाउंट एंटर कर देना है जितना आप paytm wallet में लोड मनी करना चाहते हैं। देखिए जितने भी अमाउंट यहां से रिचार्ज करोगे ना, वो आपके paytm wallet में ही लोड मनी होता है, जिसे आप कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हो। ये कोई जरूरी नहीं कि आप जोमैटो पर ही इस्तेमाल करो, ठीक है ना। अगर जीरो प्रतिशत की चार्ज है Paytm wallet to bank transfer direct, तो आप अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हैं या फिर मर्चेंट पर भी पेमेंट कर सकते हैं। तो प्रोसीड टू add money पर क्लिक करिए। प्रोसीड टू add money पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार के इंटरफेस नजर आएंगे। यहां पर दोस्तों आपका credit card जो भी सेव होगा वो बता दिया जाएगा, नहीं तो आप एक नया credit card नंबर वगैरह भी डाल सकते हैं। तो credit card वाले ऑप्शंस पर हम क्लिक करते हैं क्योंकि मेरा credit card सेव है। यहां पर सीवीवी नंबर एंटर करना होता है, तो चलिए सीवीवी नंबर हम एंटर कर देते हैं। हमने यहां पर सीवीवी नंबर एंटर कर दिया। उसके बाद पे वाले ऑप्शंस पर क्लिक कर दिया। पे वाले ऑप्शंस पर क्लिक करने के बाद ये प्रोसेसिंग में चला गया है और आप देख सकते हैं ओटीपी खोजा जा रहा है। तो बैंक की तरफ से हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर जब ओटीपी आएगा तो हम यहां पर ओटीपी डालकर सबमिट करेंगे। देखिए दोस्तों यहां पर जो है ओटीपी बैंक की तरफ से आ चुका है। यहां पर एक प्रतिशत की भी चार्ज नहीं लगती है, बिल्कुल फ्री में credit card से लोड मनी हो जाता है। यहां पर हमने ओटीपी डाल दिया, उसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर दिया। दोस्तों सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद देख सकते हो यहाँ पर लोड मनी सक्सेसफुल हो चुका है, जो कि तीन सौ दस रुपया यहाँ पर हो चुका है। इससे पहले दो सौ दस रुपया था और यहाँ पर जो है सौ रुपया हमने लोड मनी किया तो तीन सौ दस रुपया हो चुका है। इस प्रकार से आप काफी आसानी से लोड मनी कर सकते हैं। यहाँ पर आपके Credit card से जितना आप लोड मनी करोगे उतना ही अमाउंट कट होगा, एक रुपया भी ज्यादा कट नहीं होगा। तो आप इस ट्रिक का इस्तेमाल करके काफी आसानी से paytm wallet में लोड मनी कर सकते हैं Credit card से, जो कि जीरो प्रतिशत की चार्ज में आप लोड मनी कर सकते हैं। यहां पर अगर जोमैटो से पेटीएम अकाउंट को रिमूव करना चाहते हैं तो रिमूव वॉलेट पर क्लिक करके आप जो है यहां से paytm wallet को रिमूव कर सकते हैं। अगर फिर से आप लिंक करना चाहते हैं तो यहां पर क्लिक करिए, उसके बाद मोबाइल नंबर एंटर करके कंटिन्यू करिए। कंटिन्यू करने के बाद ओटीपी आएगा और ओटीपी डालकर आप अपने paytm wallet को काफी आसानी से यहां पर लिंक कर सकते हैं, जो कि मैं आपको बता देता हूं। यहां पर इस प्रकार से ओटीपी डालिए और आपका paytm wallet इस प्रकार से लिंक हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप जो है paytm wallet में Credit card से बिल्कुल फ्री में लोड मनी कर सकते हैं। जितना आपको लोड मनी करना है उतना आप लोड मनी करिए, एक रुपया भी आपसे एक्स्ट्रा चार्ज नहीं किया जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको यह ट्रिक और वीडियो दोनों पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और इसी प्रकार के वीडियो प्राप्ति के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। दोस्तों मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत, तब तक के लिए गुड बाय।